हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तारीख है आज की 6 मई। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे भी न्यूज़ चैनल हैं जो कि ज़बरदस्ती के न्यूज़ आपको दिखाते हैं, फैब्रिकेटेड न्यूज़ बना बना के आप तक पहुंचा रहे हैं, जबकि वास्तव में देखा जाए तो इस कोरोना काल में कोई भी काम की खबर निकल के सामने नहीं आ पाती। बहुत कम खबरें होती हैं जो वास्तविक होती हैं, और जो वास्तविक खबरें हैं जो आप तक पहुंचनी चाहिए, सिर्फ वही खबरें आप तक पहुंचें, यही मेरा प्रयास रहता है। इसलिए मैं इस न्यूज़ सेशन को आपके लिए रोज़ सुबह लेकर आता हूं और जैसे ही कोई काम की बात होती है वो मैं आपको बता देता हूं। लेकिन फिर भी मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे ऐसे न्यूज़ चैनल बन गए हैं जो कि फैब्रिकेटेड न्यूज़ लेकर आपके लिए आते रहते हैं। उनका जो उद्देश्य है वो आप समझ रहे हैं, वो आई कैचर थंबनेल लगाते हैं और व्यूज़ बटोरना चाहते हैं और व्यूज़ वो बटोर भी रहे हैं। फिलहाल आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि कोरोना की जो तीसरी लहर है उसका भी आना तय है, और ये बात देश के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के विजय राघवन ने बुधवार को कहा है। और ये बात काफ़ी जो है हमें परेशान करने वाली है, क्योंकि जो दूसरी लहर अभी वर्तमान में गतिमान है उसको देखते हुए आप यही कह सकते हैं कि स्थितियां जो हैं वो बद से बदतर होती जा रही हैं। अगर तीसरी लहर आती है तो स्थिति कितनी जो है बुरी होगी ये आप स्वयं समझ सकते हैं। इतनी भीषण और लंबी कोविड लहर के बारे में पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता था। उन्होंने आशंका जताई कि तीसरी लहर भी आएगी। राघवन ने कहा कि तीसरी लहर अपरिहार्य है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कब आएगी और किस स्तर की होगी, लेकिन हमें इसके लिए पूरी तरह से चौकस रहना है। केंद्र सरकार ने बुधवार को कहा कि महाराष्ट्र, कर्नाटक, कर्नाटक, केरल और उत्तर प्रदेश समेत 12 राज्यों में 1 लाख से अधिक कोरोना वायरस के मरीज उपचाराधीन हैं। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, राजस्थान और बिहार उन राज्यों में शामिल हैं जहां रोजाना के केस में बढ़ोतरी की प्रवृत्ति दिख रही है। फिलहाल आपको बहुत अधिक सावधानी की और सोशल डिस्टेंसिंग की नीड है, और किसी भी कीमत पर आप अपनी सुरक्षा को तय करें और बहुत अधिक मतलब अगर काम नहीं है तो बिल्कुल भी बाहर ना निकलें। आपको बता दें कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर माला केस का जो आदेश है वो सात तारीख को यानी कि कल के लिए कल के लिए लिस्टेड किया गया है। ये आदेश सात को आएगा। आपने देखा था कि लगभग एक साल पुराना ये मैटर है और इस पर जो यही लग रहा था कि कोई आदेश नहीं आएगा, लेकिन एक साल के बाद अब ये जो मामला है ये सात मई को लिस्टेड हुआ है और सात मई को देखते हैं कि इस पर क्या डिसीजन सामने आता है। और इसी के साथ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में थर्ड राउंड की जो काउंसलिंग होनी है, अभी ये जो थर्ड राउंड काउंसलिंग है ये वर्तमान में जो स्थितियां बन रही हैं उसको देखते हुए अभी आप बिल्कुल नहीं कह सकते कि ये काउंसलिंग कब होगी, लेकिन इतना तय है कि लगभग पाँच से लेकर सात हज़ार पदों के बीच ये काउंसलिंग हो सकती है और निश्चित रूप से इसका फ़ायदा बहुत सारे अभ्यर्थियों को मिलेगा जो अभी भी अच्छी मेरिट होने के बावजूद वो अभी वेटिंग लिस्ट में है। तो इंतज़ार करिए, सात तारीख यानी कल का जैसे ही आदेश आता है हम आपको तुरंत सूचित करेंगे। आगे बढ़ते हैं। बेसिक शिक्षा विभाग ने 15 मार्च को यूपीटीईटी के आयोजन की समय सारणी तय करते हुए शासनादेश जारी किया था। इसके लिए 11 मई को विज्ञापन प्रकाशित करने के निर्देश थे, लेकिन अभी वर्तमान में जो स्थितियाँ हैं उसको देखते हुए आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि 11 मई को इसका जो विज्ञापन है वो आ जाएगा और 18 मई की दोपहर में जो आवेदन शुरू होने थे वो शुरू भी हो जाएंगे। 25 जुलाई को परीक्षा होनी थी, परीक्षा पर भी संशय है। फिलहाल प्रतियोगियों ने मुख्यमंत्री को एक पत्र भेजा है और उसमें कहा है कि परीक्षा संस्था को समय पर विज्ञापन जारी करके ऑनलाइन आवेदन लेना चाहिए, क्योंकि लिखित परीक्षा काफ़ी दूर है और 25 जुलाई को परीक्षा दो पालियों में, पहले और दूसरे पालियों में परीक्षा होनी है। यानी कि आवेदन के लिए जो अभ्यर्थी है वो मांग कर रहे हैं कि आवेदन तो ले ही लिए जाएं, उसके बाद परीक्षा जिस प्रकार से होगी स्थिति उस प्रकार से निर्णय लिया जा सकता है। यहाँ पर पीएनपी कार्यालय संक्रमण और प्रदेश में लॉकडाउन को देखते हुए मौन है। फिलहाल परीक्षा का विज्ञापन व ऑनलाइन आवेदन शुरू हो पाने की उम्मीद अभी तो नहीं लग रही है। वजह है आवेदन एनआईसी की वेबसाइट पर होने हैं और वहाँ कई अधिकारी और कर्मचारी इन दिनों संक्रमित हैं और साथ ही लॉकडाउन की वजह से साइबर कैफ़े आदि बंद होने से आवेदन में भी समस्या आ रही है। देखिए, लोगों की जो मांगें होती हैं कभी-कभी परस्पर विरोधाभासी होती हैं। यूपीटीईटी के लिए आवेदन शुरू करने की मांग हो रही है तो वहीं पर यूपीटीजीटी और यूपीपीजीटी में आवेदन को वर्तमान में कैंसिल किए जाने की मांग कर रहे हैं लोग। और ये भी बात कर रहे हैं कि अभी वर्तमान में साइबर कैफ़े नहीं खुल रहे हैं तो आवेदन करने में दिक्कत आ रही है। इसको देखते हुए जब तक ये लॉकडाउन की स्थिति है तब तक के लिए जो यूपी टीजीटी और पीजीटी के आवेदन हैं उनको जो है अभी रद्द किया जाए, बाद में इसे कंटिन्यू किया जाए। तो यहाँ पर जो अभ्यर्थी होते हैं वो हर तरह की मांग करते हैं और आप जानते हैं कि कोई भी संस्था हो हर तरह के निर्णय तो नहीं ले सकती है। तो अभ्यर्थियों ने चयन बोर्ड से कर्फ्यू के दौरान ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया स्थगित कर कोरोना को स्थिति में सुधार होने के बाद आवेदन शुरू करने की मांग की है और कुल पंद्रह हज़ार एक सौ अट्ठानवे पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पंद्रह मार्च को शुरू हुई थी। ऑनलाइन आवेदन के पोर्टल पर लगातार परेशानी की शिकायत के बाद चयन बोर्ड अब तक तीन बार लास्ट डेट को बढ़ा चुका है। इसके बावजूद आवेदन प्रक्रिया गति नहीं पकड़ पा रही है। अभ्यर्थियों का कहना है कि मार्च से ही प्रदेश में लगातार कोरोना तेज़ी से बढ़ रहा है, तो इसको देखते हुए जो अभ्यर्थी हैं वो आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तो अब जो है आवेदन के लिए जो लास्ट डेट है उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए।
तो आप देख रहे हैं कि अभ्यर्थी जो अलग अलग कैटेगरी के होते हैं, कैटेगरी का मतलब समझ रहे हैं आप, कुछ लोग इस कैटेगरी के होते हैं कि कुछ भी हो जाए परीक्षाएं होनी चाहिए, और कुछ लोग इस कैटेगरी में आते हैं कि वो लोग समझते हैं बात को कि पेंडेमिक में परीक्षाएं नहीं हो सकती हैं, कुछ दिनों के लिए पोस्टपोन किया जाना चाहिए। तो अलग अलग तरीके की मांग भी होती है। और फिलहाल आज का ये जो न्यूज़ सेशन है ये भी समाप्त करते हैं। आपको बता दें कि सुबह इंटरनेट बिल्कुल नहीं चल रहा था, जिसकी वजह से जो करंट अफेयर का वीडियो था वो आपको पाँच बजे आज नहीं मिल पाया है, और ये वीडियो आज आपको दस बजे उपलब्ध होगा। तो आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ और करंट अफेयर का वीडियो लगातार आप लोग देखते रहिए। करंट अफेयर में अब प्रतिदिन पाँच प्रश्न स्टैटिक जीके के भी मैं शामिल कर रहा हूँ, ताकि जो अभ्यर्थी हैं उनकी तैयारी बहुत ही तरीके से हो सके। तो शीघ्र ही मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।